नमस्कार दोस्तों, डेटा स्ट्रक्चर की वीडियो सीरीज में आज हम डिस्कस करेंगे Insertion Sort के बारे में। अभी तक हम डिस्कस कर चुके हैं अपने बबल सॉर्ट और सिलेक्शन सॉर्ट। उसमें हमने देखा था कि हमारे worst case, best case और average case तीनों में ही complexity आती थी ओ ऑफ एन स्क्वायर। हाँ, सिलेक्शन सॉर्ट हमारे बबल सॉर्ट से बेटर था, बट स्टिल complexity ज़्यादा थी। अब हम स्टडी करेंगे अपने Insertion Sort के बारे में। तो सबसे पहले एक बात बताइए, जब हम एग्जाम देते हैं तो कई बार जो इन्विजिलेटर होते हैं वो हमें ड्यूटी दे देते हैं कि जो ये आंसर शीट्स हैं इनको आप असेंडिंग ऑर्डर में सेट कर दो बाय रोल नंबर। क्या आपने उस टाइम पर असेंडिंग ऑर्डर में सेट करते हुए आपने कभी Insertion Sort या फिर मर्ज सॉर्ट या कोई सॉर्टिंग टेक्निक अप्लाई करी है? I am sure आपने लाइफ में एटलीस्ट एक बार, एक बार क्या बहुत बार ही रेदर Insertion Sort और मर्ज सॉर्ट को तो एटलीस्ट अप्लाई करा ही है। तो आइए देखते हैं कि Insertion Sort एग्जैक्टली होता क्या है। पहले इसका एक example समझेंगे, फिर उसके बाद algorithm देखेंगे और इसकी कॉम्प्लेक्सिटीज को स्टडी करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो समझते हैं कि Insertion Sort होता क्या है। एक सबसे बेसिक example लेते हैं जो Insertion Sort को एक सेकंड के अंदर सारा एक्सप्लेन कर देता है। अगर आपने कभी प्लेइंग कार्ड्स खेले हो तो आपने देखा होगा कि एक स्टूडेंट जो डिस्ट्रीब्यूटर होता है वो सारे स्टूडेंट्स को, सारे प्लेयर्स को अपने कार्ड्स को डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो जैसे ही जो प्लेयर्स होते हैं वो क्या करते हैं, एक एक करके कार्ड को उठाना स्टार्ट करते हैं और उसको अपनी करेक्ट पोजीशन पर लगाते हैं। तो जैसे ही मैंने अपना फर्स्ट कार्ड उठाया तो मैं उसको कहाँ पर प्लेस करूंगी, आगे या पीछे? हम उसको ना तो आगे प्लेस करेंगे ना पीछे, क्योंकि अभी हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक ही कार्ड है, हम उसको सिंपल उठा लेंगे। चलो हमने फर्स्ट कार्ड पिक कर लिया, अब हमने सेकंड कार्ड को पिक करा। अब हम चेक करते हैं कि हमारा सेकंड कार्ड उस कार्ड से बड़ा है या छोटा। अगर तो वो उससे बड़ा होता है तो हम उसको पीछे इंसर्ट कर लेते हैं, अगर छोटा होता है तो आगे। सिमिलरली थर्ड, फोर्थ और जितने भी कार्ड्स डिस्ट्रीब्यूट होते हैं वो सारे कार्ड्स हम इक्वली अपने असेंडिंग ऑर्डर में लगा लेते हैं, एडजस्ट करते चलते हैं। तो आइए देखते हैं ये जो हमारा ये प्लेइंग कार्ड्स का फॉर्मूला था ये हम अपना Insertion Sort पे कैसे अप्लाई करेंगे। तो जब मैंने सबसे फर्स्ट एलिमेंट उठाया, दैट मीन्स जब मैंने 40 को पिक करा तो मैंने उसको एज इट इज लगा दिया। अभी मैंने कोई कंप्यूटेशन नहीं करी क्योंकि पहला एलिमेंट है ना वो किसी से छोटा होगा ना किसी से बड़ा, तो हमेशा उसको सिंपली लगा दिया। तो मतलब हमारे जब पासेस चलेंगे वो हमारे पास चलेगा हमेशा फॉर सेकेंड एलिमेंट। तो जैसे ही मैंने सेकेंड एलिमेंट के लिए पास चलाया तो मेरे पास एक वेकेंट पोजीशन हो गई। दैट मीन्स मेरे पास अब टू एलिमेंट्स हैं, टू कार्ड्स हैं। अब उन टू कार्ड्स में से मेरे को एक card that is at my first position. अब मुझे चेक करना है कि जो सेकंड कार्ड अब मैंने पिक तो कर लिया, अब उसको लगाना कहाँ है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, जो कार्ड मैंने पिक करा है हम उसको कंसिडर कर लेते हैं as a new variable. That means अभी 50 क्या है मेरा न्यू, और मेरी जेथ लोकेशन, मैंने क्या बताया था जो नंबर ऑफ पासेस होते हैं वो हम आई से डिनोट करेंगे और उनके अंदर जो कंपैरिजन हम करते चलेंगे जे से। तो जो मेरी जेथ लोकेशन है दैट मीन्स 2, अब क्या वो 50 लेस देन 40 है या फिर नहीं?
अगर तो पिछले एलिमेंट से लेस देन है तो तो मतलब हमें इंक्रीजिंग ऑर्डर के लिए शिफ्टिंग करनी पड़ेगी। बट इस केस में जैसे 50 is not less than 40 that means हमें शिफ्टिंग की रिक्वायरमेंट नहीं है, हमारी कंडीशन फॉल्स हो चुकी है। तो जब भी ऐसी सिचुएशन आती है तो फिर हम शिफ्टिंग ना करके सीधा 50 को अपनी पोजीशन पर डाल देते हैं। मतलब अब हमारे पास टू एलिमेंट्स आ चुके हैं that are in ascending order, the first one is 40 and second one is 50। तो अब हमने थर्ड एलिमेंट को पिक करा दैट इज 10। जैसे हमने थर्ड एलिमेंट पिक करा हमारे पास एक और वेकेंट पोजीशन आ गई थर्ड। अब हमें चेक करना है क्या मैं इसको डायरेक्टली इंसर्ट करूँगी या पहले मेरे को शिफ्टिंग की रिक्वायरमेंट होगी। वैसे मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगी अगर आपने इंसर्शन वाली वीडियो नहीं देखी है ऑपरेशंस में तो आप उस वीडियो को जरूर देखें, आपको इसका algorithm समझने में थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। तो आइए अब इसी को कंटिन्यू करते हैं। मतलब हमारा अब नेक्स्ट जो न्यू बना है दैट इज 10, हम उसको किससे कंपेयर करेंगे, उससे एक पिछले एलिमेंट से दैट इज 50। अब हम चेक करेंगे क्या 10 मेरा लेस देन 50 है। हाँ ये ट्रू है, that means we need to shift. जैसे ही हमने शिफ्ट करा हमने देखा कि मेरे पास सेकंड पोजीशन वेकेंट हो गई है। अब मैं चेक करूँगी क्या 40 भी उससे छोटा है या बड़ा, क्योंकि प्रैक्टिकली तो हम क्या करते हैं हमें सीधा देखते ही पता चल जाता है और हम उसको इंसर्ट कर लेते हैं। बट कंप्यूटर को तो हमें समझाना पड़ेगा ना algorithm के थ्रू जो हम algorithm यहाँ पर डिजाइन करना चाह रहे हैं। तो हमने नेक्स्ट चेक करा 40 के कंपेयर से कंपेयर करा, हमने देखा 40 भी 10 से बड़ा है, that means 10 is less than 40, so we need to shift again. तो अब हमारी फर्स्ट पोजीशन वेकेंट हो गया जहाँ पर हमारा 10 एलिमेंट इंसर्ट हो गया। दैट मीन्स जैसे ही मेरा पास 1 चला तो मेरे 2 एलिमेंट्स सेट हुए थे अपने करेक्ट पोजीशन पे, दैट इज 40 एंड 50। थर्ड के लिए मेरी वेकेंट स्पेस बनी सेकंड पास में, फिर हमने शिफ्टिंग करी, चेक करा उसकी करेक्ट पोजीशन क्या है, हमने उसको इंसर्ट कर दिया। तो आइए अब देखते हैं थर्ड पास। जैसे ही थर्ड पास चला तो मेरी 4 लोकेशंस बन चुकी थी, जो फोर्थ अभी वेकेंट पोजीशन है उसको हम कंपेयर करेंगे, फिर चेक करेंगे। 90 मेरा न्यू में आया, हमने चेक करा 90 is not less than 50, that means condition हमारी फॉल्स है, मतलब हम शिफ्ट नहीं करेंगे, और हमने 90 को सिंपली प्लेस कर दिया। अभी हम क्या करेंगे, इसका नेक्स्ट स्लाइड में इसका algorithm देखेंगे और उसके बाद फिर से example को कंपेयर करते चलेंगे अपने algorithm से, क्या हमारे algorithm एग्जैक्टली वही है या नहीं। क्योंकि मैंने क्या बताया था, बुक्स में चाहे जो मर्जी हो, लेकिन हम अपने वीडियो सीरीज में जितने भी एग्जाम्पल्स करेंगे सेम example ही हमारा algorithm होगा एंड एग्जैक्टली सेम ही हमारी उसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी। तो अब एक चीज यहाँ पर हमारे algorithm में आने वाली है आगे, जब भी हम लूप चलाते हैं कंपैरिजंस का, एक जगह हम एल्स कंडीशन लगाकर ब्रेक करेंगे। अभी कंफ्यूज मत होना, उसको आगे डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। एक्चुअली उसका मतलब क्या है, जैसे ही मैंने देखा कि मेरा 90 जो एलिमेंट था मैंने उसको सबसे हाईएस्ट से कंपेयर करा था, दैट इज 50 से। अब मैंने देखा कि 90 50 से तो बड़ा है, मैंने उसको इंसर्ट कर दिया। अब जैसे मैंने देखा कि 50 से बड़ा है, मैंने उसको 40 या 10 से कंपेयर नहीं करा। क्यों नहीं करा? क्योंकि मुझे पता था उससे पहले वाले जो एलिमेंट्स मेरे पास पिछले पास से आए हैं वो हमेशा असेंडिंग ऑर्डर में ही हैं। अगर उनमें से सबसे बड़े से भी बड़ा है दैट मीन्स औरों से कंपेयर करने की जरूरत नहीं है, तो हमारी complexity कम हो जाएगी क्योंकि हमारे नंबर ऑफ स्टेप्स कम एग्जीक्यूट होंगे।
फिर उसके बाद आता है पास थ्री सिमिलरली थर्टी के लिए एक वेकेंट स्पेस बन चुकी है। थर्टी हमारा न्यू बना, हमने उसको कंपेयर करा, क्या थर्टी नाइन्टी से छोटा था? हाँ जी था, हमने अपने वेकेंट स्पेस को उसे शिफ्ट करा लिया। उसके बाद हमने चेक करा क्या हमारा अब थर्टी फिफ्टी से छोटा है? हाँ जी, फिर से था तो हमने फिर से शिफ्ट कराया। आफ्टर दैट सिमिलरली हमने थर्टी एंड फोर्टी को शिफ्ट कराया और उसके बाद फाइनली थर्टी अपनी करेक्ट पोजीशन पर आ चुके हैं। जैसे वो टेन से कंपेयर करेंगे, वहाँ पर कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। तो हमने थर्टी को सब्सटीट्यूट कर दिया दैट मीन्स उसको इंसर्ट कर दिया उसके करेक्ट पोजीशन पर। तो फाइनली जैसे ही हमारे एन माइनस वन पास चले, हमारे सारे एलिमेंट सॉर्ट हो चुके हैं। तो आइए अब इसका एक बार algorithm देखते हैं। उससे नेक्स्ट स्लाइड में हम इसी को चेक करेंगे कि हम क्या हमारे algorithm और example चला भी था साइड बाय साइड पैरेलली ठीक। तो चाहिए चलिए आइए देखते हैं इसका algorithm. तो सबसे पहला स्टेप हमारा किस लिए होता है? नंबर ऑफ़ पासेस के लिए। हमेशा हम कितने पासेस चलाते थे? एन माइनस वन जो हम स्टार्ट कराते थे वन से एन माइनस वन तक। लेकिन हमने यहाँ पर स्टार्ट करा है टू से n that only means n minus one passes अब हमने टू से क्यों स्टार्ट करा है? जब मैंने पहला कार्ड उठाया था तो मैंने देखा ना तो वो किसी से छोटा था, ना वो किसी से बड़ा था। दैट मीन्स उसको कहाँ पर इंसर्ट करेंगे? सिंपली इंसर्ट कर देंगे। चेक करना और शिफ्टिंग करना हमारा काम है दूसरे स्टेप से। इसलिए हमने हमेशा पासेस चलाने हैं Insertion Sort में सेकंड से। फिर उसके बाद हम क्या करते थे, जो भी हम एलिमेंट पिक करते थे आईथ एलिमेंट जो होगा ith index पे that is A of i उसको हम न्यू में इंसर्ट कराते थे। फिर हम चेक करते थे, एक डाउन टू लूप लगाते थे। अब यहाँ पर डाउन टू लूप क्यों लगाया है? क्योंकि मैं सबसे पहले सबसे बड़े एलिमेंट से चेक करूँगी, फिर उसके बाद उससे एक छोटे से, फिर उसके एक छोटे से। और आपने वैसे भी देखा होगा जब हमने इंसर्शन का algorithm करा था तो हमने देखा था इंसर्शन के टाइम पे हमेशा एक डाउन टू लूप चलता है। तो अब देखिए डाउन टू लूप हमारा चल रहा है आई माइनस वन से वन तक। अब इसका क्या मतलब है? जब मैंने लास्ट स्टेप में देखा तो मैंने देखा कि जो मेरे को एलिमेंट इंसर्ट करना था उसके लिए तो अभी डोटेड बॉक्स था, दैट मीन्स एक वेकेंट स्पेस बनती थी। अभी एलिमेंट इंसर्ट नहीं करा। मैं चेक चेक कैसे करती थी? उससे एक पिछले एलिमेंट से चेक करती थी कब तक? वन तक। अगर तो हमें उस बड़ा मिलता था तो हम उसको शिफ्टिंग करते थे। दैट मीन्स हमें अपना लूप कहाँ से चलाना है? जे वाला आई माइनस वन से डाउन टू वन। फिर उसके बाद हम क्या करते थे? कंपेयर करते थे क्या न्यू हमारा less than A of j है। अगर तो है तो हम शिफ्टिंग करते थे। शिफ्टिंग कैसे होती थी? हमारी A of j A of j plus one पर डलती थी। दैट मीन्स वो बड़ा है, दैट मीन्स हमने उसको राइट हैंड साइड इंसर्ट करा और वेकेंट स्पेस हमारी चली गई है लेफ़्ट साइड। एक एक पोजीशन नेक्स्ट में मतलब राइट में हमने शिफ्ट करा था। मैंने बताया था जो हमारा थर्ड पास आया था उसमें 90 50 से बड़ा था, इसलिए मैंने 40 30 10 जो और एलिमेंट्स थे उनसे कंपेयर ही नहीं करा। उसका रीजन क्या था? हमारा एरे पहले से ही सॉर्टेड है, अगर उससे भी बड़ा आ रहा है दैट मीन्स और सबसे तो बड़ा होगा ही। तो इसके लिए हमें ब्रेक लगाना पड़ेगा, अदरवाइज वो पिछले वाले सारे एलिमेंट्स के लिए भी सॉर्ट करेगा। हमने क्या देखा था, ब्रेक क्या होता है, इस फोर कंडीशन के बाहर आ जाएगा। दैट मीन्स अब ये फॉर लूप फालतू में नहीं चलेगा।
फिर उसके बाद हमारी कंडीशन यहाँ पे कंप्लीट होती है, हमारा लूप भी कंप्लीट होता है। अब हमारी वेकेंट पोजीशन अपनी करेक्ट पोजीशन पर आ चुकी है, अब हमें उसमें इंसर्ट करना है। तो इंसर्ट करने के लिए हमने यहाँ पर लिखा है new is inserted into A of J plus one. What does this mean? Actually क्या हुआ, जब ये लूप चल रहा था, जब इसने एक कंडीशन वो चेक करी जिस कंडीशन पे उसको फॉल्स होना था, तो ये जे तो डिक्रीमेंट कर चुका था ऑलरेडी। क्योंकि जे एक डिक्रीमेंट हो चुका है तो वो एक इंडेक्स पीछे चला गया है, जिसलिए हमें एक हमेशा इंक्रीमेंट करना पड़ता है यहाँ पर। So this was all about our insertion sorts algorithm. एक बारी क्विक रिव्यू लेते हैं कि हमने क्या पढ़ा और हमारा algorithm क्या ठीक बैठ भी रहा है हमारे example के साथ। सबसे पहले एलिमेंट क्या था, 40, हमने उसको ना किसी के आगे लगाया ना किसी के पीछे। सेकेंड पास, जैसे हमारा फर्स्ट पास चलता है that means I equals to two, हमारे पास जो सेकंड पोजीशन थी वो वेकेंट थी, पहले हमने कंपेयर करना था इसलिए हमने 50 को न्यू में डाला। उसके बाद हमने चेक करा कि हमारा 50 लेस देन 40 है, इट वाज फॉल्स, इसलिए शिफ्टिंग नहीं हुई, दैट मीन्स कंडीशन नहीं चली है। फिर उसके बाद हम फिर से चले गए और उसको इंसर्ट कर दिया A of J plus one पर। क्योंकि एक बार ये जे डिक्रीमेंट कर चुका था इसलिए हमें सेकंड पोजीशन पर करना है, तो वो जे को एक ऐड करके फिर हमने न्यू को सब्सटीट्यूट कराया। सिमिलरली हमारा सेकंड पास चला, जैसे ही हमारा सेकंड पास चला तो हमारे पास थर्ड पोजीशन वेकेंट थी, हमने न्यू में सब्सटीट्यूट कराया पहले 10, फिर 10 को 50 से कंपेयर करा, कंडीशन ट्रू हुई, हमने एक शिफ्टिंग कराई। फिर उसके बाद 10 और 40 को कंपेयर करा, अगेन शिफ्टिंग हुई, हमारी वेकेंट पोजीशन आ गई थी 1 और हमने उस पर इंसर्ट करा दिया। अब हमारा चला पास 3, जैसे ही हमारा पास 3 चला तो हमने देखा था कि जो ये एल्स ब्लॉक है ये हमारा यहाँ पर एग्जीक्यूट करना था। क्यों? मैंने देखा कि 50 से बड़ा है मेरा एलिमेंट और 50 ऑलरेडी इनसे बड़ा था, दैट मीन्स हमें आगे कंपेयर करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो ये लूप एक बार चल के ही एग्जिट हो जाना चाहिए, दैट मीन्स यहाँ से ब्रेक करके बाहर चला जाना है हमें, इसलिए हमने यहाँ पर ब्रेक कंडीशन लगाई है। फिर उसके बाद हमने देखा कि 90 अपनी करेक्ट पोजीशन पर आ गया। फाइनल पास में हमने चेक करा 30 को, 30 को पहले 90 से कंपेयर करा, वो शिफ्टिंग हुई, देन 30 को 50 से कंपेयर करा, अगेन शिफ्टिंग हुई, देन 30 को 40 से कंपेयर करा, अगेन शिफ्टिंग, और 30 अपने करेक्ट पोजीशन पर आ चुका है। अब हमने इसको इंसर्ट कर दिया। जैसे ही हमने चेक करा था तो चेक तो 10 से भी करा था ना, उसको चेक करने के लिए यहाँ पे जे तो ऑलरेडी डिक्रीमेंट हो चुका था, तो उसको पहले एक इंक्रीमेंट करते हैं अपनी करेक्ट पोजीशन को लाने के लिए, and after that will insert that. So this is our insertion sort. एक बार इसकी complexity को जल्दी से रिव्यू करते हैं कि इसकी complexity क्या आती है। अगर मेरे पास एन एलिमेंट्स है तो इसकी complexity average और worst case में आती है ऑफ एन स्क्वायर, क्योंकि हमारे टू लूप चल रहे हैं नेस्टिंग में और कंपैरिजन हो रहे हैं जैसे पहले होते थे, बट हमारी स्वैपिंग कितनी बार हो रही है that varies, but still the complexity will be of n square. But इसका best case होता है O of n, that is big O of n, that means only one loop is executing. What does this mean? अगर मेरे पास एक कोई ऐसा एरे आ जाता है जो ऑलरेडी सॉर्टेड है तो क्या होगा, मैं पहला एलिमेंट पिक करूंगी, उसको उसके करेक्ट पोजीशन पर लगा दिया। पहले एलिमेंट की करेक्ट पोजीशन होती ही नहीं है, वो एज इट इज लगाते हैं।
सेकेंड एलिमेंट को पिक करा, शिफ्टिंग की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ी थी तो मेरे वो एलिमेंट्स नहीं, वो मेरा जो स्टेटमेंट थी वो नहीं एग्जीक्यूट हुई, उसको एज इट इज लगाया। थर्ड था, उसके वेकेंट पोजीशन बना, उसको एज इट इज लगा दिया। फोर्थ की वेकेंट पोजीशन बनी, उसको एज इट इज लगा दिया, क्योंकि सारा ऑलरेडी सॉर्टेड था, तो हमें जो ऑपरेशन है वो नहीं परफॉर्म कराने पड़े। दैट मीन्स बेसिकली ट्रेवर्सिंग मेरी एरे की चली है। तो ट्रेवर्सिंग के लिए हम क्या करते थे, एक सिंगल लूप लगाते थे, that is big O of N. So this is all about insertion sort. I hope आपको ये video lecture पसंद आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट या सजेशन है तो आप comment box में ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपने वीडियो को अब तक लाइक या शेयर नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। And please subscribe my channel and press the bell icons for latest updates. शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू।